नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का learning capsules के इस नए वीडियो में। और ये वीडियो बहुत ज़रूरी है इस पॉइंट ऑफ टाइम पर, इस जंक्शन पर, जबकि हम लोग आ चुके हैं सन 2024 में। अगर आप बैंक एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो मिड ईयर मैं बोलूँगा अब आप लोगों का आ चुका है, क्योंकि जो बैंक एग्जाम्स होते हैं ना दोस्त, उसके तीन फेज होते हैं, तीन फेजेस हैं बैंक एग्जाम्स के, उन्हीं पर मैं बात करने वाला हूं। और इस वीडियो को वही लोग देखें जिनको 2024 में किसी भी तरह से बैंक एग्जाम्स में Selection चाहिए, जिनको 2025 में 2026 में एकदम धीरे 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 नहीं पहुंचना है, जिनको इसी साल एनी how job crack करनी है, मे बी वो अक्टूबर नवंबर वाले एग्जाम हो, चाहे वो दिसंबर या जनवरी वाले एग्जाम हो, मगर क्रैक इसी साल करना है। सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए वीडियो है, बाकी लोग इस वीडियो को देखने का कष्ट ना करें। जिनको भी अगले साल या उससे अगले साल बैंक एग्जाम देना है, उनके लिए हम लोग अलग वीडियो पर बात कर लेंगे। तो भैया तीन फेज एग्जाम्स हैं, ठीक है। पहला फेज ऑलरेडी आपका जा चुका है कल, यानी कि 6 तारीख को चला गया था, जब आरआरबी पीओ और क्लरिकल मेंस के एग्जाम्स खत्म हो चुके थे। अब खाली आरआरबी पीओ के इंटरव्यूज बचे हैं, थोड़ा बहुत एक लास्ट स्टेप बचा है, ये होता है। मगर मैक्सिमम जनता जो है, जो सबसे बड़ी गलती करेगी वो है इस एग्जाम के बाद, इस फेज के बाद में डिप्रेशन आ गया भैया, डिमोटिवेट हो गए भैया, किसी ने ये कह दिया तू तैयारी छोड़ दे, अब तो तेरे लिए कुछ बना ही नहीं, अब तो तू 2025 की तैयारी कर लेना, अब तो तेरे से होगा नहीं, ये तो साल के सबसे इजी एग्जाम थे, ये तो टफ है, तुझसे तो कुछ होगा ही नहीं, छोड़ दे। हमने छोड़ दिया किसी के कहने से, 2025-26 की तैयारी अभी चालू कर दी, इस साल के हथियार डाल दिए हम लोगों ने। बहुत गलत कर रहे हैं। अगर आप सच में कॉलेज ग्रेजुएट जस्ट अभी हुए हैं, जून जुलाई वाले बैच से पास हुए हैं और फिर ये एग्जाम नहीं होता, कोई बात नहीं, समझ में आता है, आप अगले साल तैयारी करिए, अगले साल का टारगेट करिए, वेल एंड गुड है, कोई दिक्कत नहीं। अगर अभी एक दो महीने पहले आप ग्रेजुएट हुए हैं तो, तो आपका समझ में आता है। मगर एक साल से तैयारी कर रहे थे, दो साल से तैयारी कर रहे थे और अभी वापस फिर से हथियार डाल दिए इस पॉइंट पे आके, तो फिर से वही गलती कर रहे हैं जो आज तक करते आए थे। और मैक्सिमम बच्चा जो गलती करता है वो ये गलती करता है, इस एग्जाम के बाद डिप्रेस और डिमोटिवेट हो जाना। मेरी बहुत सारे लोगों से बातें हुई हैं और वो बहुत सारे बच्चे मुझे डिप्रेस और डिमोटिवेट से नजर आ रहे हैं, और उनमें से कुछ लोगों को तो ये भी नहीं पता बेचारों को कि वो यहाँ पर सेलेक्ट हो भी चुके होंगे। अरे तुमको किसने बताया 140 बुरा अटेम्प्ट है, तुमको किसने बताया 120 बुरा अटेम्प्ट है? हो सकता है तुम्हारे स्टेट का कट ऑफ कुछ चला जाए, हो सकता है तुम्हारा क्वांट रीजनिंग में अटेम्प्ट ज्यादा हो, इंटू 1.25 हो गया हो, तुम्हारा Selection हो ही जा रहा हो, तुम फालतू ही डिप्रेस हो रहे हो, डिमोटिवेट हो रहे हो। तो इसीलिए इस बात का ध्यान में रखते हुए जरूरी है आगे आना, आगे आने वाले फेज की रियलिटी हम जान लें, आज की जो कमियां हैं अगले फेज में ना हो, ये सब हम जान लें, और उसी के लिए ये वाला दोस्त वीडियो है। आरआरबी पीओ क्लरिकल मेंस होने के बाद में एक बच्चा तो होता है जो हो जाता है डिमोटिवेट, दूसरा बच्चा होता है जिसको पता लगता है कि यार मेरे से ये ये गलतियां हुई हैं और मुझे उसका क्या समाधान करना है। जीए, क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश, चार सब्जेक्ट का तो एटलीस्ट मुझे पता लगता ही है, यही चार सब्जेक्ट तो है आईबीपीएस और एसबीआई में। देखिए दोस्तों, अभी तक जो हमारे एग्जाम हुए आरआरबी के, उसने हमको एक बात जीए में बहुत साफ साफ तौर पे कह दी है। जीए का वैसे तो आपके एजुकेटर्स को आपको पकड़ना चाहिए, वो आपको सही से समझाएंगे, ज्ञान देंगे, ना कि आपको हताश होकर बैठ जाना चाहिए जीए नहीं होती है, ये नहीं होता है, वो नहीं होता है। बहुत अलग अलग चीजें हैं। जीए के एजुकेटर से आप बात करेंगे तो आपको पता लगेगा कि आरआरबी का जीए हमेशा ही इस तरह से आया जैसा इस बार आया है, कोई नई बात नहीं है, हमेशा आरआरबी ने ऐसा ही किया है। मगर जब आप एसबीआई या आईपीएस की तरफ जाएंगे तो उसमें जीए में ज्यादा थोड़ा बैंकिंग की तरफ चला जाता है, सटीक पेपर होता है, बैंकिंग की अच्छी नॉलेज चेक करता है और पेपर अच्छा डुएबल पेपर निकल जाता है। और नहीं भी निकलेगा तो वो सबके लिए होगा दोस्त, और पहले से आप रट्टा मार के नहीं जा सकते कि जीए का लेवल क्या होगा। इसी तरह से क्वांट और रीजनिंग में भी आपके कुछ कुछ लेसन होने वाले हैं, मैं एक एक करके सब पे बात कर लेता हूं। अगर मैं सबसे पहले बात करूं क्वांट सब्जेक्ट की, तो देखो दोस्त, क्वांट जो कि मेरा खुद का सब्जेक्ट है जो मैं आपको पढ़ाता हूं, क्वांट सब्जेक्ट में अभी तक आपने जो किया वो था काफी मिनिमल लेवल का, मगर धीरे धीरे अब लेवल बढ़ने वाला है। चाहे IBPS PO का एग्जाम हो, SBI PO का एग्जाम हो, क्वांट अपने मैक्सिमम रूप में अब आने वाली है। आरआरबी तक आपको पता लग गया कि आपके बेसिक में क्वांट में कहाँ कमी चल रही है, कहाँ नहीं चल रही है। अब उन सभी का ऐसा होता है ना, वो जो अपन गेम खेलते हैं, राक्षस बनाते हैं, दो हाथ का होता है, अब उस राक्षस के छह आठ हाथ होने लग जाएंगे, दस हाथ होंगे, पांच सात पैर निकल जाएंगे, क्वांट अब ऐसी होने लग जाएगी। मगर उसके लिए चिंता की बात नहीं है, आपके लिए मैंने फ्री सोर्सेज ही बहुत रख रखे हैं, पेड में भी क्लासेस बहुत सारी है, उसके बारे में अभी आपको बता देता हूँ, घबराने की बात नहीं है। बस इतनी बात दिमाग में रखिएगा कि अब क्वांट से रिश्ता आपका खत्म होने जा रहा है, क्योंकि ना तो आईबीपीएस के सिलेबस में क्वांट मेंशन्ड है, ना ही एसबीआई के सिलेबस में क्वांट मेंशन्ड है। अब जो आपका सब्जेक्ट होने वाला है वो है डेटा इंटरप्रिटेशन, जिसका मतलब डीआई टेबल लाइन चार्ट बिल्कुल नहीं है, एंड डेटा एनालिसिस। ये आपका सब्जेक्ट है। अगर किसी को नहीं पता है, अभी आईबीपीएस और एसबीआई का सिलेबस देख लेना, सिलेबस ये होता है। क्वांट नाम का सब्जेक्ट अब हटते जा रहा है, सिर्फ प्री में वो रहेगा, मेंस में ये आ जाएगा। इसकी तैयारी कैसे होती है? अर्थमेटिक कोई अलग फॉर्म दे देना, अर्थमेटिक का अलग वेरिएबल बना देना, डीआई में अर्थमेटिक घुसा देना, उसमें कहीं नंबर सीरीज लगा देना, कहीं से क्वालिटी आ जाएगी, कहीं से नंबर सिस्टम की कुछ एक दो लाइन घुसा दी। बहुत सारे चैप्टर चैप्टर्स का एक मिक्सचर रहता है, उस तरह की क्वांट आपके सामने आती है। चीजों को सीधे तौर पर नहीं बोला जाएगा। अगर मैं बोल रहा हूँ राम मार्केट जाकर एक किलो चीनी खरीदता है, अब यहाँ पर ऐसे नहीं बोलेगा, वो बोलेगा कि राम है ना एस स्पीड से मार्केट जाता है और एस जो है ना S square minus twenty four S plus seven sixty बराबर जीरो में जो उसकी हाईएस्ट वैल्यू आएगी वहां से वो आती है एस की वैल्यू, वो एस है, और वो एक चीनी खरीदता है और चीनी को खरीदता है टी रुपीज पे पर किलो पे, और टी का भाव वहां से अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का आठवां टर्म है वो टी है। इस तरह से क्वेश्चन बनाता है। This is data interpretation and data analysis, जिसके बारे में अगर आप चाहेंगे, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं और डिटेल पे सिंगल टॉपिक पर भी वीडियो आपके सामने लाके रख दूंगा।
इसी तरीके से दोस्तों जब हमारी रीजनिंग की बारी आएगी तो रीजनिंग में आपने देखा क्लरिकल मेंस का पेपर काफी इजी था, अब आपका थोड़ा सा पेपर अच्छा होने लग जाएगा। आईपीएस और एसबीआई में बहुत लेंथी पेपर, सबसे ज्यादा टाइम का वेटेज, शॉर्ट शॉर्ट नंबर का पेपर होगा, पजल्स बहुत लेंथी होने लग जाएंगी, क्रिटिकल रीजनिंग का अच्छा खासा पोर्शन आने लग जाएगा। मगर घबराना नहीं है, सबके लिए सेम है और रीजनिंग हर साल ऐसी होती आई है। इंग्लिश में अब जाके आपका डिस्क्रिप्टिव आने लगेगा, जीए में बैंकिंग बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो भैया सारे सब्जेक्ट में कुछ अलग अलग होने वाला है। तो भैया फिर आप क्यों बोल रहे हो, फिर तो मैं तैयारी छोड़ देता हूँ। मैंने कहा नहीं, अगर आप सोच रहे हैं कि अब डिफिकल्टी लेवल बढ़ गया है तो मैं तैयारी छोड़ दूं, ये बिल्कुल गलत अप्रोच है। क्योंकि शायद आपको दिमाग में आ रहा है कि IBPS PO एक पेपर है, SBI PO एक पेपर है, और आपके दिमाग में ये नहीं आ रहा अगर आपने आरआरबी की ढंग से तैयारी की थी तो दो एग्जाम और हैं जो आपके लिए ही बने हैं और वो भी आप क्रैक कर सकते हैं। वो है IBPS CLERK, SBI CLERK. हालांकि इसका मेंस तो हम मान के चल रहे हैं कि अभी तेरह अक्टूबर को जैसा आप दे रहे हैं तो इसका तो मान लो घड़ी हाथ से निकल चुकी है, इसके लिए तैयारी के लिए विशेष समय नहीं है आपके पास। उन्नीस अक्टूबर, थर्टी नवंबर मेंस है, एक महीना इसके लिए भी आपके पास बचता है। उन्नीस तक भी मेरी लगातार क्लासेस यूट्यूब और पेड पर आपको मिलेंगी, रीजनिंग भी आपके टीचर्स दे रहे हैं क्लासेस, ये सारी चीजें मिल रही हैं। SBI PO, SBI CLERK, काफी सारे यूट्यूबर्स, इन्फ्लुएंसर, मैं तो सबको देखता हूँ, सबको प्रणाम करता हूँ, सब इतना अच्छा आपको ज्ञान देते हैं। सबने आपको बता दिया है कि नवंबर से दिसंबर के बीच में इन दोनों के पीओ और CLERK के प्रीलिम्स एग्जाम होने वाले हैं और फिर दिसंबर जनवरी का फेज इनके मेंस एग्जाम के लिए होगा। इसमें भारी वैकेंसी आएगी। बहुत सारी बातें आप लोगों ने सुन ली होगी, आप सबसे पहले यही चीजें सुनना पसंद करते हैं। तो यस, ये दोनों आ रहे हैं। अगर इसमें दस हजार वैकेंसी जैसा कुछ आ गया या ज्यादा वैकेंसी आ गई तो भैया साल का सबसे लास्ट एग्जाम तो ये होगा जनवरी में जाके। तब तक तो तुम डिप्रेशन की पावर इन्फिनिटी हो चुके होगे अगर इस हालत में चले तो। तो डिप्रेशन से लाला बाहर आ जा, अभी बहुत लंबा सफर तय करना है। दो एग्जाम हुए हैं काली आरआरबी पीओ और CLERK. ये स्कूल का पेपर नहीं है मेरे भाई कि भाई साहब हाफ ईयरली में कम आ गए तो एनुअल में जुड़ेंगे, मेरी तो रैंक नीचे रह जाएगी। नहीं रहेगी रैंक नीचे। आरआरबी पीओ खराब हो गया कोई बात नहीं, आरआरबी CLERK खराब हो गया कोई बात नहीं, IBPS CLERK उठा ले, नहीं IBPS PO उठा ले, नहीं SBI PO कर लेना, नहीं SBI CLERK कर लेना। अपॉर्चुनिटी की लाइन लगी पड़ी है, मगर उसके लिए तुझे खड़ा तो होना पड़ेगा। अगर तू बीच में ही सो गया, बीच में कंधे डाउन हो गए, डिप्रेस हो गया, तो फिर वहां तक कौन पहुंचेगा? उठ जा, उठ जा मेरे भाई, उठ जा मेरी बहन, उठ जा मेरे दोस्त। यहां तक जाना भी हमारे को साथ में, जनवरी तक खड़े रहना है, टिके रहना है। ये चार एग्जाम में कहीं तो तेरा नाम लिखा होगा। दस हजार सीट मान ले यहाँ आती है, दो हजार यहाँ आती है, बारह हजार, आठ दस हजार यहाँ आती है, बीस हजार, पांच हजार यहाँ आती है। अभी भी पच्चीस हजार सीटें हैं। क्या तू पच्चीस हजार में नहीं आ सकता? तू खुद बता, कमेंट्स में बता देना, क्या नहीं आ सकता तू पच्चीस हजार में? ये सब तेरा वेट कर रहे हैं, मगर तू आरआरबी के बाद ही दो हजार पच्चीस की तैयारी करने लग जाएगा। मुझसे तो इस साल नहीं होगा साहब।
मैं तो नहीं कर पाऊंगा साहब, मैं तो कमजोर हूँ। अरे भैया मान लिया तू पीओ के लिए तैयार नहीं, कोई बात नहीं, CLERK में घुस जा, जॉब तो जॉब होती है, जॉब लेके बैठ जाना भाई, क्या शानदार नौकरी है SBI CLERK, चले जाना उसमें। तो इस तरह से चीज़ों को प्लान करो, अभी से हिम्मत हारने की कतई ज़रूरत नहीं है। एक एग्जाम आपको ख़राब नहीं कर रहा, चार एग्जाम बड़े बाकी हैं, और इसके अलावा कोई गलती से एल आई सी, आर बी आई कहीं कुछ इधर उधर कोई एक का दुक्का वैकेंसी आ गई तो वो और एड ऑन वाली चीज़ है, इसीलिए हिम्मत नहीं हारनी है। जिस भी सब्जेक्ट पे बोलेंगे इंडिविजुअली अलग से प्लान, वो भी मैं ला के दे दूंगा आप लोगों को। आज का वीडियो इसलिए ज़रूरी था क्योंकि कंधे झुके हुए नजर आ रहे थे, क्योंकि आप थके हुए नजर आ रहे थे, क्योंकि आप लोगों में युद्ध छोड़ के भाग जाने वाले मुझे चेहरे नजर आने लगे थे। मैं वापस सभी को लाना चाहता हूँ ट्रैक पे, मैं वापस से चाहता हूँ कि आप युद्ध में आ जाओ, मुकाबला करो, जनवरी तक मुकाबला करो, रुकना नहीं है, ठीक है। कल भी एक स्टूडेंट से बात हो रही थी, मैंने एक ही बात बोला था, मन खराब हो जाए, एग्जाम खराब हो जाए, दिन खराब हो, समय खराब हो, रो लेना, रुकना मत। रोना बुरा नहीं है मगर रुकना बुरा है, मेरी बात याद रखिएगा दोस्तों। इक्का दुक्का चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ मेरे सब्जेक्ट के बारे में, जो मैं पढ़ाता हूँ उनको किस तरह से प्लान कर रहा हूँ, वो सारी चीज़ें मैं आपको एक बार ज़रूर बता देता हूँ। क्या चीज़ें हैं भैया, देखो मैं आपको बता रहा हूँ, एक सेकंड सुनिएगा। एक तो भैया आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, यहाँ पर मेरी सभी क्लासेस की आपको लिंक्स मिल जाती हैं, ऑर्डर मिल जाता है, पैटर्न मिल जाता है, मुझसे आप कनेक्ट हो सकते हैं। ये टेलीग्राम ग्रुप है, ये सर्च इसको कर सकते हो, इस तरह का दिखने वाला ग्रुप है, साठ हज़ार लोग हैं इसमें, ठीक है। एक चीज़ तो ये हो गई। अब साहब आपने इतनी बड़ी बड़ी बातें तो कर दी, अब तैयारी कैसे करनी है? तो भैया ये अपना यूट्यूब चैनल है, हाँ जी साहब। इसमें प्लेलिस्ट है, हाँ जी साहब, बहुत सारी प्लेलिस्ट है। प्लेलिस्ट में IBPS PO की अलग से प्लेलिस्ट बना दी, एसबीआई की और बना दूंगा, ये तो इस साल की है जैसे, और साथ कितना देता हूँ वो भी बता दूंगा आपको। आरआरबी पीओ की जब प्लेलिस्ट बनाई थी तो आरआरबी पीओ की प्लेलिस्ट में 125 वीडियो है मेरे, आरआरबी पीओ और CLERK के लिए 125 वीडियो की प्लेलिस्ट बनी थी। लास्ट के SBI CLERK मेंस के लिए 46 वीडियो उसके लिए बनाए थे। हर एग्जाम में आपके साथ रहेंगे, प्लेलिस्ट को ढंग से करते जाइए। यहाँ पर मेरी मेंस डीआई की प्लेलिस्ट है, अगर आपको डीआई प्रैक्टिस करनी है, अनगिनत है, दो साल तक करेंगे तब भी पूरी नहीं कर पाएंगे, इतनी डीआई, हजार डीआई रखिए चैनल पे, शुरू कर दीजिए, लेटेस्ट से ओल्ड पैटर्न की तरफ चलते जाइए, ठीक है। अर्थमेटिक की प्लेलिस्ट रखी है इसमें पूरी 200 अर्थमेटिक सीरीज रखी है, ठीक है। बहुत प्रीवियस ईयर्स के पेपर रखे हैं भैया। IBPS PO मेंस का पेपर कैसा आया था, यूट्यूब पर कहीं मिले ना मिले, ये ले भाई ये रहा IBPS PO mains 2023 memory based paper, all 35 question, 91,000 लोग देख चुके हैं, तू भी देख ले, पैटर्न पता लग जाएगा। SBI PO मेंस का लास्ट ईयर का पेपर किसी चैनल पे नहीं है, पूरे यूट्यूब पर आज तक। SBI PO mains 2023 का पेपर अभी तक यूट्यूब पर आया ही नहीं है, अपन ने उसी दिन कराया हुआ है, 92,000 लोग देख चुके हैं, 5 दिसंबर 2023। तू भी देख ले, पैटर्न पता कर ले।
प्रीलिम्स के पेपर तो भरे ही पड़े हैं, प्रीलिम्स के तो मैंने एक एक नहीं पांच पांच छह छह शिफ्ट के पेपर ला के रखे हैं। प्रीलिम्स का एक शिफ्ट का पेपर मत देखिए जो आपको हर जगह मिलता है, उससे भ्रम पैदा होता है। हो सकता है इजी शिफ्ट का पेपर हो, हर शिफ्ट का पेपर देखिए। जैसे IBPS PO की छह शिफ्टें जो थी लास्ट ईयर, आठ में से छह शिफ्ट का पेपर मैं चैनल पे लाकर रख दिया आपके लिए, देखिए उसे। मेंस के सारे पेपर देखिए, यहाँ से सीखिए, फिर प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट से आप अच्छे से प्रैक्टिस करिए, ठीक है। ये प्लेलिस्ट सारी आपके लिए बनाई हुई है, देखिए आराम से। इंग्लिश में हमारे सर बढ़िया पढ़ा रहे हैं, रीजनिंग में स्मृति मैडम की प्लेलिस्ट है, स्टडी नीति पर जाइए, वहां देखिए, सब कुछ मिल रहा है। जीए की एक बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, जीए में आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज एक टीचर और एक रीडिंग सोर्स पर टिकिए और टिक कर पढ़िए। आप लोग इधर से इधर, इधर से उधर, इधर से उधर भाग रहे हैं, इस वजह से कुछ कुछ टॉपिक मिस हो रहे हैं। हर जगह से दो दो तीन तीन टॉपिक मिस होते हैं। टीचर्स बेचारे सारे अच्छे हैं, सब बोलते रहते हैं मेरी लिस्ट में से ये आया, मेरी लिस्ट में से ये आया, और आप लोग कहते हैं, तूने कब पढ़ाया, अरे तूने तो पढ़ाया ही नहीं, आपने सर कब पढ़ाया। हो सकता है उस दिन मिस कर गए हो। थोड़ा सा जीए वाले टीचर्स के साथ थोड़ा संयम बरतिए, आराम से बात करिए, इतना एग्रेसिव टोन में उनसे बात मत करिए, कोई भी जीए का टीचर क्यों ना हो, थोड़ा आराम से बात करने की जरूरत है। और खैर हमारी टीम में श्री कपिल काटपाल सर बहुत शानदार तरह से पढ़ा रहे हैं। कल रात को बता रहे थे इतने सारे क्वेश्चन देख हर्षल ये रे, देखिए रे, मैंने कहा कोई बात नहीं, बच्चों का दिल है, बच्चों का दिल खराब हुआ है थोड़ा सा, क्योंकि बच्चों का एग्जाम में खराब होता है, बट टीचर को भी बुरा लगता है, टीचर को अच्छा थोड़ा लगता है आपकी परफॉर्मेंस गिरती है तो यार उनको भी तो कितना बुरा लगता होगा ना, यार मेरे बच्चे यार बेचारे रह गए यार, उनको भी बुरा लगता है। उनको भी थोड़ा पेशेंस के साथ आप ट्रीट करें और वो आपको बहुत अच्छी सलाह देंगे। एसबीआई और आईपीएस में आपको बहुत बड़ी हेल्प बनने की कोशिश करेंगे। इसी तर्ज पर एक दो चीज़ और बताना चाहूँगा दोस्तों, देखिएगा लास्ट बस कुछ फ्यू सेकंड्स की हम बात कर रहे हैं। आज रात को, यानी कि सात तारीख है ना आज, हाँ आज रात को नौ बजे कपिल सर का एक वीडियो आ रहा होगा, ये आप जरूर देखिएगा उनके चैनल स्टडी नीति पे। प्रोजेक्ट बैंकिंग मास्टर्स कुछ बहुत ही नई तरह की थीम लेके आए हैं जिससे आपकी तैयारी बहुत शानदार होने वाली है। आज रात को नौ बजे ये वाला वीडियो भी उनके चैनल पे आ रहा है, स्टडी नीति पर आ रहा है, जरूर देखिएगा। Something you never saw, you never heard, you never imagine, you never thought, ऐसी कोई चीज़ सर लेकर आ रहे हैं आपकी जीए की तैयारी को स्ट्रेंथन करने के लिए। तो ओवरऑल बहुत बढ़िया शानदार आपकी अप्रोचेज होने वाली है। अगर आप मुझसे learning niti पर पढ़ना चाहते हैं, अगर learning niti पर पढ़ना चाहें तो आपको बता दूं, अगर मेरा पूरा सब्सक्रिप्शन वगैरह लेते हैं तो मेंस की एक सौ पचास से ऊपर क्लासेस इस साल के लिए करा चुका हूं मैं। एक सौ पचास से ऊपर क्लासेस मेंस की अवेलेबल है वहां पे, ठीक है। जुड़ना चाहें learning niti से जरूर जुड़िए। मेरी क्वांट की क्लासेस बता रहा हूँ, एक सौ पचास से ऊपर क्लासेस हैं। क्रिटिकल रीजनिंग में जुड़ते हैं, तीस पैंतीस वीडियो क्रिटिकल रीजनिंग के रखे हैं, मेंस की इतनी सारी क्लासेस रखी हैं, तो आराम से जुड़िए, तसल्ली से पढ़-, पढ़िए। अभी हमारा IBPS PO का बैच चल रहा है, प्रीलिम्स की क्लासेस चल रही है, फिर मेंस की क्लासेस चालू हो जाएंगी। लगातार हम जुड़े हुए हैं, तो आप मुझसे यूट्यूब पर भी पढ़ सकते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं, तो learning niti पर आकर जरूर पढ़िए। और learning niti पे कोई भी कोर्सेज आपको लेने हो तो दोस्तों ये नवरात्रि का कोड भी चल रहा है अभी, मैं प्रमोशन करने नहीं आया था, बस इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। काफ़ी बच्चों को पता नहीं होता, उनको शिकायत रहती है, सर आप सब कुछ बताए थे, अपनी क्लास के बारे में बताना भूल जाते हो कि हमको कोर्स ले तो कहाँ से ले।
नवरात्रि कोड है W W W dot learning niti dot com पे लग जाएगा, किसी भी कोर्स पे, साथ साथ learning niti के ऐप पर भी लग जाएगा। ये तो एक इन्फॉर्मेशन थी, एक मोटिवेशन था 2024 से 2025 ना लग जाए आपकी तैयारियों को, इसीलिए। इसके अलावा इनमें से किसी भी टॉपिक पर डिटेल वीडियो चाहें तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा और मुझे बताइएगा क्या कमियां चल रही है जीवन में, ज़रूर बताइए, सबके मैं आंसर देने की कोशिश करूंगा, एक एक बच्चे को रिप्लाई करूंगा, कल देने की कोशिश करूंगा। आज थोड़ा बाहर हूं, 7 अक्टूबर को, कल परसों 2 दिन में सारे रिप्लाईज दूंगा और मुझे जो जो लगेगा इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स है उस पर मैं या मेरी टीम, चाहे वो रीजनिंग के फैकल्टी हो, स्मृति मैम, जीए के लिए कपिल सर हो, इंग्लिश के लिए वरुण सर हो, अगर उनके कंसर्न टॉपिक्स होंगे तो उन तक भी पास करूंगा और वो आपके क्वेरीज को जरूर सॉल्व करेंगे। उम्मीद करता हूं सभी लोगों को कमेंट में देखूं, सब लोग मैनिफेस्ट करो इसी साल एग्जाम निकालूंगा या निकालूंगी। जो प्रॉब्लम है कमेंट्स में बताइए, लगातार आपके साथ जुड़े हुए हैं, फिर से हाजिर होते रहेंगे। Thank you so much for watching the video. Channel को सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं किया है, नए हैं लोग हैं आप, एंड ऑल द बेस्ट. इसी साल एग्जाम निकालना है, इसी साल एग्जाम निकालना है और इसी साल एग्जाम निकालोगे।